वंदे Purushottam. 24 जनवरी सन उन्नीस की बात है। पटना के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आए और उन्होंने THAKUR ji से पूछा कि आजकल अन्याय करके चीन बढ़ता चला जा रहा है, उसके बारे में आपकी क्या राय है? श्री श्री THAKUR ji बोले, वह समझता नहीं है कि इंडिया उसका अपना है। वह इंडिया को एक्सप्लॉयट, शोषण करना चाहता है। दूसरे देशों के लिए इंडिया की जो कितनी कंपेशन सहानुभूति है उसे वह फील नहीं करता है। अनेकों देश चीन की निंदा करते हैं, मैं होता तो नहीं करता। लोग अपनी निंदा को पसंद करता है, वह देखना चाहता है कि दूसरे के लिए वह कितना मूल्यवान, सब्सटेंशियल है। उस तरह की एटीट्यूड, मनोभाव के साथ चलने पर चीन शायद एक दिन सेवक बन जाता। इसके लिए परिश्रम करना होगा, डीलिंग्स, आचरण चाहिए, दिमाग लगाना पड़ता है। इन सबों के माध्यम से असत एडजस्ट नियंत्रित हो जाते हैं। मजिस्ट्रेट बोले, चीन का हर्ट तो ठीक नहीं है। श्री श्री THAKUR ji बोले, शौक, आघात पाने से ही हर्ट अंतर ठीक हो जाएगा। दूसरा कोई कंट्री यदि चीन पर अटैक करेगा या किसी से कोई इल बिहेवियर, बुरा व्यवहार पाएगा, उस समय यदि तुम उसके प्रति कंपेशनियो, सहानुभूतिशील होकर उसकी सहायता करोगे, तब वह समझेगा। मजिस्ट्रेट साहब बोले, हम लोगों को तो उसने पहले भाई भाई माना है। श्री श्री THAKUR ji बोले, वैसा माना है जिससे तुम लोगों को एंटिक प्रलुब्ध किया जाए, उसकी व्यवस्था थी। पहले हिंदी चीनी भाई भाई करे, बाद में यदि बेनेट पकड़ेगा तो वहां इविल असत है, समझना होगा। मजिस्ट्रेट साहब बोले, तो उन्हें क्या डिवाइन पनिशमेंट, दैव दंड कुछ नहीं होगी? श्री श्री THAKUR ji बोले, डिवाइन पनिशमेंट, दैव दंड स्वतः ही होगी। शरीर किंबा मन में यदि व्याधि रहती है तो पनिशमेंट, सजा होगी ही। उस समय उसकी मेडिसिन, दवा संभवतः इंडिया ही होगी। सातवती अगस्त 2009, पेज संख्या 11-12 से। जय गुरु।